विनायक ने कसक पर नहीं, बल्कि उसके विश्वास पर थप्पड़ जड़ दिया था। विनायक का कसक को थप्पड़ मारने की वजह के बारे में कोई नहीं जानता था, ना ही उसने कुछ बोला था। वो तो बस कसक को लगातार घूरे जा रहा था, जैसे अंदर छिपी कोई टीस उसको सता रही हो। बेटा, ये थप्पड़ मारने से नहीं बल्कि सजा के काबिल है, और अब बारी है इसकी सबसे कड़ी परीक्षा की। मालती की आंखों में जो आग जल रही थी, उसी आग में कसक भी जलने वाली थी। मेरा विश्वास कीजिए जी, मैंने कुछ नहीं किया। विक्रांत मुझसे खुन्नस खाकर ये सब कर रहा है। बहुत खूब बोली तुम। भला तुम में है क्या जो मेरा भाई तुमसे खुन्नस खाएगा लड़की? डैडी, किस करेक्टर वाली लूज लड़की आपको हमारी छोटी माँ बनाकर ले आए हो? ये तो ग्रुप में बन रही है मैया, और अकेले में मेरे भाई पर डोरे डालकर समझ रही है उसे सैया। हाँ, चीप लड़की। विनायक माधुरी की ओर घूर कर देखता है तो वह बाप की नजर से चुप हो जाती है। बस बस बस, लालचन पर लालचन, लालचन पर लालचन, क्या मैं सांस लेकर जिंदा हूं? तो मुझे जिंदा रहता देख, सांस लेता देख इन सबसे भी तकलीफ है जो एक के बाद एक अपमानजनक बातें आप किए जा रहे हैं। नहीं करना मुझे ये साबित कुछ भी। हाँ, हूं मैं इस जहान की सबसे बुरी औरत, हूं मैं वासना की कीड़ा, हूं मैं कुलक्षणी कुटुंब विनाशिनी, हूं हूं हूं। और कसक अपना आपा खोकर वहीं अपने आप को जोरों से चौटे लगाने लगती है। इन सब ने मिलकर उसे मजबूर कर दिया था कि वो अब झेल ही नहीं पा रही थी। पहले उसकी पीरियड्स के बारे में अंदरूनी बातें कर एक नई नवेली दुल्हन को शर्म से पानी पानी किया। पति पत्नी के बंद कमरे के भीतर की बातें सार्वजनिक करके पर्दे की हर मर्यादा की धज्जियां उड़ा दी। तब भी सिंड्रेला की सौतेली बहनों के जैसे दुष्ट मालती और संतोष को चैन नहीं मिला तो उन दोनों ने कसक के नाजायज संबंधों को सवाल उठा दिए। आखिर किस किस बात की सफाई दे कसक? उसकी जगह कोई भी होती तो थक जाती। उसका भी मानसिक संतुलन कसक की तरह ही हिल जाता। तुलसी अपनी बेटी की यह पीड़ा देख हर माँ की तरह उसे आंचल में छिपा सकती थी, लेकिन वह उसके पास गई और वह खुद भी कसक के दो चांटे रसीद कर देती है। तो ये सिखाया है ना तेरे माँ बाप ने तुझे कि जब भी बर्दाश्त ना हो तो मैदान छोड़कर भाग जाओ। अरे जब भागना ही था तो क्यों इन अंतड़ियों को इतना कष्ट दे रही थी? क्यों नमक से अपना शरीर गला लिया? और अब जब जीत के इतने करीब है तो ये सब नाटक कर रही है। नहीं तो मेरी बेटी है ही नहीं, वो तो दुर्गा थी, दुर्गा, जो घर वालों के लिए तो लक्ष्मी बनती पर अपने परिवार के लिए तो चंडी और काली भी बन सकती है। अब ये लड़ाई हार जीत की नहीं, तेरे नंगे बदन को ढकने की है, क्योंकि मैं तुझे तब तक नहीं अपनाऊंगी जब तक तू तेरा खोया मान सम्मान फिर से नहीं कमा लेती। और अपनी माँ की बातें से कसक में जोश आता है और वो अग्नि परीक्षा के आखिरी चरण के लिए राजी हो जाती है। और मालती और संतोष सब घर वालों को घर में बंद करके घर के पीछे बगीचे में जाकर अगली परीक्षा की तैयारी करने लगते हैं। <laughs> जल में रहकर मगरमच्छ से बैर करने वाली चली थी ना वो दो कौड़ी की लड़की, पर आज उसकी साड़ी हेकड़ी मेरी इस चाल के बाद खत्म हो जाएगी। वो कहावत है ना, रस्सी जल गई पर बल ना गया, मगर इस बार रस्सी भी जलेगी और बल भी जलेगा और इसका नाम और निशान भी जला कर रख दूंगी। हाँ। वाह वाह मम्मी जी, मेरी सुपरस्टार बिहारन।
संतोष सबको बुलाकर गार्डन एरिया में ले आती है। माधुरी और विक्रांत भी स्कोर बोर्ड लेकर आ जाते हैं।
क्या लगता है माधुरी, ये बाजी किसके हाथ में जाएगी? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ ये गेम देखने के लिए। बिग बॉस चाहते हैं कि अब तमाशा शुरू किया जाए। <laughs>
मगर माधुरी इस बार भी मुस्कुराती तक नहीं, बल्कि वो तो अपने भाई को घूर के सवाली निगाहों से देख रही थी। भाई सच बताओ, वो हरकत सच थी या झूठ? क्या सच में तुमने छोटी माँ पे डोरे डाले थे या फिर
कम ऑन छोटी, तू इतना तो जान ही गई है कि एक कसक एक बहुत मोटी चमड़ी की बनी है। हर वक्त बस सिद्धांत, आत्मसम्मान, वैल्यूज़ वगैरह की ही बात करती है। तो मैंने लगे हाथ छू कर देख लिया कि उसके वैल्यूज़ आखिर हैं कितने कोमल और नाजुक। <laughs> और पता है छोटी, उसकी कमर को पकड़ते हुए मैंने उसे एक चिकोटी भी काट ली थी, तभी तो वो चीखी। आ! <laughs> I enjoyed a lot and you?
You pervert, pervert हो तुम।
तू उस लड़की की वजह से अपने भाई को गाली दे रही है छोटी।
गाली तो मैंने ना जाने कितनी ही दी थी इस कसक को, अनजाने में ही सही। तुम्हारी इस झूठी हरकत को सच मान मैंने भी तुम्हारा ही साथ दिया भाई। और माधुरी अपने भाई से थोड़ा दूर होकर खड़ी हो जाती है, पर विक्रांत जैसे अड़ियल घोड़े को कोई फर्क थोड़ी ही पड़ने वाला था। और सब इस चैलेंज का वेट कर रहे थे। वहां ढेर सारा धुआं ही धुआं हो जाता है और सब लोग खांसने लगते हैं। जैसे ही धुआं छटता है, सब देखते हैं कि कसक के पांव के ठीक सामने अब एक बहुत लंबा रास्ता बना हुआ है, जिसमें पूरे रास्ते पर जलते हुए अंगारे बिखरे हुए थे। ये जलते अंगारे ही तेरा तीसरा और आखिरी पड़ाव है। अगर इस आग में तेरे पांव झुलस गए तो तुझसे बड़ी कोई पापिन नहीं।
बहन जी, ये कैसी बातें कर रहे हैं? अंगारों पर चलने पर पांव तो झुलसेंगे ही ना बहन जी। जमाई जी, आप कुछ तो बोलिए। ये दर्द कसक नहीं पाला है तो मैं अब क्या बोल सकता हूँ? आप क्यों नहीं बोल सकते जमाई जी? हमने हमारी बेटी आपके भरोसे ही आपके हवाले की थी।
ये सुन मालती भड़क कर कुमार का हाथ खींचकर उसे साइड करती है। पेटी भर भर के पैसा भी लिया था इस बेटी के बदले तूने मेरे बेटे से। चेक के चेक काटे हैं मेरे बेटे ने, कोई फोकट में नहीं लाए इसे। अंगारे बुझने वाले हैं, ये करना है या नहीं? मेरे पास इतना टाइम नहीं है, छत पर पापड़ सुखाए हैं, उनको भी पलट कर आना है। कसक झिकझिक किटकिट के बीच से निकलकर अंगारों के सामने जा खड़ी होती है और अपनी चप्पल उतारती है। कुमार ये देख दौड़ता आता है।
बेटी, नमक और चींटियों के कारण तेरे पांव की ऊपरी परत गल चुकी है। ऐसे में तो अंगारे पर तो क्या, जमीन तक पर ठीक से नहीं चल सकती। और संभव है कि तू अगर अंगारों पर चल भी लेती है तो भी शायद जिंदगी में दोबारा कभी चल ना सके। ऐसा मत करो मेरी बच्ची, अपनी इज्जत छोड़ दे और चल यहां से। नहीं करना आप कोई भी चुनौती को पूरा।
पर कसक अपने इरादे से टस से मस भी नहीं होती। कुमार अपनी बेटी के आगे हाथ जोड़ने लगता है। ये देख आंसुओं से भीगी हुई कसक अपने बाप की ओर देखती है। देखा पापा, इन जल्लादों ने क्या दिन दिखा दिया है।
एक बाप को अपनी बेटी के आगे हाथ जोड़ने पड़ रहे हैं, पर मैं नहीं रुकूंगी आज। चाहे सीता जी की तरह ये जलते आग के अंगारे मुझे निकल भी जाए तो मैं ये कदम पीछे नहीं हटाऊंगी। मैं विश्वास रखती हूँ उस ईश्वर में जिसने मुझे ये दो पांव दिए हैं, वो चलने की हिम्मत भी देगा।
तुलसी, तुम बुत बनी ऐसे क्या देख रही हो? तुम बोलो ना इसे कुछ। कैसी माँ हो, अपनी बेटी को जलता देख भी तुम चुप खड़ी हो।
एक मजबूत हृदय की मां आज समाज के तानों पर टूट पड़ी थी। आखिर उसके खुद के पति ने ही कह दिया था कि वो कैसी मां है। यही समाज दोस्तों जब सवालों के तीर चलाते हैं तो कुछ तीर अपनों के ही बाणों से निकलकर आपको घायल करने लगते हैं। पर तुलसी भी कसक के मजबूत इरादों को सहारा देने वाली चट्टान बनकर खड़ी थी। पर एक मजबूर बाप इधर उधर हाथ जोड़कर हर तरह अपनी बेटी को रोकना चाहता था, मगर कसक ने अंगारों पर अपना पहला पांव रख दिया था। आह, माँ शक्ति दे। पहले कदम के साथ ही कसक के जख्मों पर जलता अंगारा जोर से लगता है तो कसक की चीख में ही उसके प्राण निकल पड़ते हैं। उसके पांव कांप रहे थे। एक बेबस बाप की तरह कुमार विनायक के पास जाकर उसके आगे हाथ जोड़ता है।
जमाई जी, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, कृपा करके आप ये तमाशा रोक दीजिए। ये पगली ऐसे अपनी जान दे देगी। रोक दो ये सब। मैं वादा करता हूँ, मैं खुद इसका बस्ता पैक कराकर इसे यहाँ से ले जाऊंगा और आपके दिए सभी पैसे भी चुका दूंगा। भले ही इसके लिए मुझे मेरे तन का एक एक अंग काट कर क्यों ना बेचना पड़े, लेकिन मैं ये सब अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता।
विनायक की आंखों में कुमार की बातें सुनकर आंसू आ गए थे और वह सबसे नजर चुराकर एक कोने में जाकर एक फोन करता है।
शायद यही समय ठीक है तुम्हारे यहाँ आने का।
उधर कसक एक एक कदम आगे बढ़ाकर अंगारों पर चलती जा रही थी और तभी उसके कदम लड़खड़ा गए और वह हाथ के बल गिर जाती है, जिससे अंगारों पर कसक के हाथ गिर जाते हैं और वो भी जल जाते हैं। हे कान्हा, हे कृष्ण, मदद, हिम्मत, हिम्मत दे मुझे। तू ही था ना गोपाल जिसने भरी सभा में अपनी उस लाचार बहन द्रौपदी के तन से लाज का कपड़ा उतरने नहीं दिया था। मैं भी तेरी बहन हूँ कान्हा, आज मेरी अपनी लाज के लिए लड़ रही हूँ। मेरी रक्षा कर कान्हा, मेरी रक्षा कर, मुझे हिम्मत दे। और कसक की आंखों के आंसू अंगारों पर जैसे ही गिरते हैं वैसे ही अंगारों से धुआं निकलता है और उस धुएं के पीछे से कसक को कोई आता नजर आता है और वो अपनी धुंधली आंखें मलते हुए देखती है तो सामने से अंबुज आ रहा था। अंबुज को आते देख कसक थोड़ा सा राहत महसूस करती है। अंबुज, अंबुज तुम आ गए। अंबुज देखो इन जालिमों को, इन लोगों ने तुम्हारी और मेरी दोस्ती पर इतना शक किया कि देखो आज तुम्हारे और मेरे दरमियान ये आग का दरिया बना दिया।
तो साबित कर दो इस जमाने को कि हमारे बीच जो पवित्र बंधन है उसके लिए तुम हर आग का दरिया पार कर सकती हो।
अंबुज को देखते ही कसक के शरीर में मानो एक ज्वाला सी दौड़ने लगी थी और वो कदम कदम बढ़ाकर अंबुज के पास जा रही थी। कसक के पांव झुलस चुके थे।
बस कसक, मैं अब नहीं देख सकता।
अरे संतोष, ये तो अंगारों से जलते हुए उछलकर भाग ही नहीं रही। ऐसे तो हम ये बाजी हार गए, ये तो सब गड़बड़ हो जाएगा। रुको मम्मी जी, अभी भी रास्ता बहुत लंबा है।
और संतोष एक बर्तन में बहुत सारा तेल लाती है और अंगारों पर डालकर उनमें आंच और भड़का देती है, जिससे कसक के पांव और जलने लग जाते हैं। हे मुरली मनोहर, तू सब देख रहा है ना? शक्ति दे इस कमली को, आज दिखा दे कान्हा कि हर अबला का सहारा है तू। देख रहा है ना तू कान्हा, देख रहा है ना तू, बोल कान्हा। कसक की यह पुकार पूरे वातावरण में गूंज पड़ी थी। इतनी तेज कसक की गर्जना थी, तभी उतनी ही तेज आसमान में बादल गरज पड़ते हैं और सब एक साथ ऊपर देखते हैं। क्या कसक की आवाज ईश्वर तक पहुंच गई थी? क्या कसक की ये पुकार आप तक भी पहुंची? आसमान में बादल की गर्जना गूंज गई थी। कसक के पांव तले अंगारों की भभक बढ़ती जा रही थी। हे कान्हा, इस तन को या तो भस्म कर दे या इस तन को लोहा बना दे। कसक की पुकार मुरली मनोहर कन्हैया के पास जाती है। आसमान में बैठा मुरारी कसक की ओर देख हौले से मुस्कुराता है। तभी कसक के पास कहीं से मोर के पंख उड़ते उड़ते आते हैं। पंख कसक के कांधे पर जाकर चिपक जाती हैं। सब आश्चर्य से सारा मंजर देख रहे थे, मगर किसी के कदम रुके नहीं थे। वे हाथ जोड़ लगातार अंबुज की ओर अंगारों पर चलकर आगे बढ़ रही थी।
आखिर किस मिट्टी की बनी हो तुम कसक? मेंटली तुमको तोड़ दिया, फिजिकली भी तोड़ दिया, और आज तो मैंने तुम पर लांछन लगाकर इज्जत से भी तुमको और तोड़ने की कोशिश की, तब भी तुम क्यों नहीं पीछा छोड़ रही हो?
माधुरी भी कसक को बढ़ता देखती है। तभी उसे कसक के चेहरे पर एक तेज नजर आता है, एक ऐसा कॉन्फिडेंस जो उसने सिर्फ अपनी असली मां में देखा था। भाई, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये कसक नहीं, हमारी मां ही अंगारों पर चल रही है। माधुरी को लगता है कि वहां उसकी मरी हुई मां मीरा अंगारों पर चल रही है। मां! तभी कसक का पांव मुड़ता है और उसके मुंह से आ निकल पड़ती है। ओरे कान्हा, पग पग ना ही चैन, नैनन को ना ही चैन, ओरे कान्हा। कसक की पुकार सुन आसमान में विराजित कन्हैया जी बादलों की ओर देखकर हंसते हुए जोर से आंख मारते हैं और जगत रचैया कान्हा का एक इशारा पाते ही आसमान में फैले मेघ गरजते हुए जोर से बरसने लगते हैं। वहां खड़े सब लोग भीग गए थे और तभी अंगारों पर भी बहुत सारी बारिश गिरने लगी। लग रहा था मानो बादल सिर्फ अंगारों की टारगेट करते हुए बारिश की फुहार कर रहे हों। संतोष, इन अंगारों को बचा! और संतोष हड़बड़ाकर अंगारों में और अधिक तेल डालने लगती है, मगर अब तो तेल भी पानी पानी हो चुका था, जिस कारण एक एक अंगारा धुआं धुआं होकर बुझ गया और सब ठंडा हो गया। देखकर ऐसा लग रहा था कि कसक के पांव को कितनी राहत हुई है। मेरे पथ के कांटों को तूने फूल बनाया और अंगारों को पानी। हे मुरली वाले, तेरी तो लीला ही है सबसे न्यारी। कसक आगे बढ़ते हुए रास्ते के किनारे जैसे ही पहुंचती है तभी गिरने लगती है, पर अंबुज उसे बाहों में थाम लेता है।
अंबुज और कसक की आंखें मिलती हैं। दिल की धड़कनें भी एक होने ही वाली थी, मगर दूर खड़ा विनायक ये देख खुद को तकलीफ में पाता है।
ये मेरे सीने में इतना दर्द क्यों हो रहा है? आह, आह, तुम आ गए अंबुज।
विनायक और अंबुज एक दूसरे को कैसे जानते थे, इससे जरूरी था कि क्या कसक की ये तीसरी और आखिरी अग्नि परीक्षा पूरी हुई। बारिश भी अब रुक चुकी थी। देखा जी, मेरी सच्ची औलाद की तो मुरलीधर ने भी सुनी है। तभी मालती बुझे हुए अंगारों पर जोर से छड़ी मारती है और वो मिट्टी की तरह चूर चूर हो जाते हैं। कोयला ही घटिया क्वालिटी का लाई है तू संतोष। अरे अरे राम जी, इन सब तमाशों में उलझकर तो मैं एक चीज भूल ही गई। और मालती जोर से दौड़कर घर के अंदर जाती है। सब उसे आश्चर्य से देखते हुए उसके पीछे घर के अंदर जाने लगते हैं, मगर कसक तो एक कदम ना चल पा रही थी। ये देख अंबुज कसक को बाहों में उठा लेता है। माधुरी और विक्रांत ये हरकत देख हंसते हैं।
और तुमको ये हमारी माँ जैसी लगी? हाँ, ये मेरी माँ का नाखून भी नहीं है। मेरी माँ किसी गैर की बाहों में ऐसे चिपकती नहीं थी। और अग्नि परीक्षा, इस घर को बनाने के लिए तो मेरी माँ ने लोगों के कपड़े तक सिले हैं। उससे बड़ी अग्नि परीक्षा कोई है ही नहीं। इसे तो मैं माधुरी इस घर से निकाल कर ही रहूंगा, चाहे मुझे किसी भी हद तक क्यों ना जाना पड़ जाए।
सब अंदर आते हैं और कुमार अपनी बेटी को कुर्सी पर बिठाता है। तभी मालती दौड़कर छत पर जाती है और वहां सूख रहे पापड़ की पोटली उतारकर नीचे आती है। मालती ने पापड़ की पोटली को सीने से लगाया हुआ था। हाय रे मेरा राम जी, मेरा पापड़ गलने से बच गए, पर तुम में से तो एक को भी याद नहीं था। कितने लापरवाह हो तुम सबके सब, कितनी मेहनत से बनाए हुए हैं ये पापड़ मैंने। तुम क्या जानो इतनी धूप में जाकर पापड़ सुखाना कितना कष्ट भरा था। और मालती हॉल में आते हुए पास में रखी कसक की कुर्सी से जा टकराती है और ठोकर खाकर जमीन पर गिरती है, जिससे उसके पापड़ फर्श पर बिखरने के साथ टूट भी जाते हैं। सत्यानाश जाए तेरा, मेरे सब पापड़ गिरा डाले रे। हाय रे, इतनी मेहनत से बनाए थे, सब का सब नुकसान कर दिया। नुकसान की पुड़िया ही ले आया तू विनायक। मैं जानती हूँ तूने जानबूझकर ऐसा किया है ना लड़की, तू बदला ले रही है ना मुझसे। नहीं नहीं माँ जी, मैं बेचारी क्या ही बदला लूंगी। बदला तो मेरा किस्मत ने लिया मुझसे। इन पाँव में अब इतनी ताकत कहाँ जो ये बदला लेना जाने। मैंने आपको छुआ तक नहीं।
झूठ झूठ बोल रही है लड़की। मैंने मेरी आंखों से देखा है कि इस कसक ने दादी को टांग फंसा कर गिराया है। चाहो तो माधुरी से भी पूछ लो, उसने भी देखा है।
और विक्रांत माधुरी को आंख मारकर इशारा करता है, जिससे भाई के दबाव में आकर माधुरी भी हाँ में सिर हिला डालती है और कसक पर मालती पर जानलेवा हमला करने का एक और इल्जाम लग जाता है। ये देख कसक पास खड़े अंबुज की पैंट पर हाथ फेरती है।
लाइटर है ना जेब में? हाँ, मुझे हाथ लगाने से महसूस हो रहा है। लगता है सिगरेट पीने की तुम्हारी आदत तो आज भी नहीं छूटी।
बहुत सी ना छूटने वाली आदतें हैं मेरी कसक, तुम तो सब जानती ही हो, पर उसमें सबसे बड़ी आदत तुम हो और वो कभी नहीं छूटेगी, ये शायद तुम भी नहीं जानती।
दोनों दोस्त धीमे धीमे अपने बिखरे दिल का हाल मन स्वर में बयां कर रहे थे।
समधन जी, मेरी बेटी को दुनिया की सबसे नीच लड़की साबित करने का तमाशा अगर हो गया हो तो हम बाइज्जत इस घर से विदा लेना चाहेंगे।
बाइज्जत? कौन सी इज्जत गैर को देख इसके पाँव में जो मोटर गाड़ी वाला पहिया लगा था वो यहाँ खड़े हर इंसान ने देखा था। विनायक बेटा पूछ इससे, आखिर ये लड़का है कौन जो तेरी लड़खड़ाती हुई पत्नी को हर बार खुल्लम खुल्ला तेरे आगे ही सहारा दे रहा है? ए लड़के, तेरे इतने पर कैसे हो गए? तू इसका आशिक है ना? बोलना, शादी से पहले ये बिस्तर पर तेरे साथ ही गुटरगू कर रही थी ना?
एक मिनट दादी, हाँ मैंने कसक की सोशल मीडिया की आईडी पर इन दोनों की फोटो भी देखी थी। और दादी, इस लड़के ने तो इस छोटी माँ की फोटो पर लव भी रिएक्ट किया था। लव दादी लव, यानी लाल दिल। हम तो लाल दिल किसी को नहीं देते।
सही बोला बेटा तू, तेरे दादा ने भी कभी ना दिया लाल दिल। वो तो लाल रंग के नाम पर चमन पान मसाला जानते थे। गुटखा खाकर घर के कोने कोने में बस लाल रंग ही थूकते रहते थे। दादी, ये लाल और वो वाला लाल दोनों अलग हैं। अलग क्या था, प्यार की जुबान ही है दोनों। जैसे तेरे दादा जब भी गुटखा थूकते थे तो हंसकर कहते थे कि मालती बोलो जुबा केसरिया, बोलो जुबा केसरिया। इधर मेरे महीना चढ़ता तो लाल खून की नदी बहने से मेरे जीवन में लालिमा छा जाती और उधर तेरे दादा पुचक पुचक कर पूरा घर गुटके से लाल कर देते, मानो इश्क से सभी रंग लाल हमारे ही हिस्से में आ गए हो। <laughs> माँ जी, आप और आपकी बातें, आप ही इस घर को स्वर्ग बनाकर रखती हो। बाकी तो यहाँ कुछ लोगों की वजह से नेगेटिविटी की कमी नहीं। कसक मालती और संतोष की भ्रष्टता देखकर आश्चर्य में डूबी थी। आखिर कैसे कोई किसी के दर्द को देखकर हंस सकता था? मेरी बेटी ने तीनों परीक्षा पार कर ली है समधन जी। आपने जैसा कहा इसने एकदम वैसा ही किया। बस अब इसे इज्जत का दो निवाला खा लेने दीजिए। इसने कब से ठीक से भरपेट खाना तक नहीं खाया है। एक माँ आपसे आंचल फैलाकर भीख मांग रही है। पास हो गई? किसने कहा तेरी बेटी परीक्षा में पास हुई है? जब परीक्षा ही पूरी तरह सफल नहीं हो पाई तो ये पास कैसे हो गई? फर्जी है तेरी बेटी तो। परीक्षा के लिए इसने ऐसा दिन जानबूझकर चुना जब मौसम खराब था। वो आजकल की चालाक लड़कियां फोन पर ही सब देख लेती है ना।
माँ, परीक्षा तो आपने रखी थी, आप कसक के पीछे इतना क्यों पड़ रही हैं?
चुप कर तू, अपनी बीवी के पास उसका आशिक खड़ा है तब भी तो कुछ बोल नहीं रहा। और मैं सोचती थी कि मेरा बेटा ही घर का सबसे बड़ा मर्द है, पर तुझसे अच्छा तो तेरा बेटा ही है। कम से कम इस लड़की को अपनी औकात तो दिखा रहा है। पर तू कब खून खोलेगा रे तेरा? तेरी बीवी के पेट में इसका बच्चा है, न जायज बच्चा। सफल नहीं असफल हुई है ये परीक्षा में।
शातिर औरत है ये एक, शातिर औरत। मालती की बात सुनकर विनायक अंबुज की ओर घूर कर देखता है और कदम पीछे लेने लगता है, मगर कुर्सी पर बैठी कसक अंबुज का हाथ तुरंत थाम कर उसे अपने करीब लाती है और ना जाने का इशारा करती है। ये देख विनायक कसक की ओर जैसे ही बढ़ने लगता है, तभी वह अंबुज से लाइटर लेकर अपनी कुर्सी के पांव में आग लगा देती है, जिसे कुर्सी आंच पकड़ लेती है। वहां खड़ा हर इंसान कसक की यह हरकत नहीं समझ सका। देखो माँ जी, मैं इसी कुर्सी पर बैठी हूँ और यही आप ले लो मेरी परीक्षा। अगर ये शरीर जलकर राख हो जाए तो समझ लेना कि आप जीत गई, और अगर गलती से भी इस आग से मैं बच गई तो अपने मुख से उगली आग से आप मुझे अधमरी को पूरा जला देना। <laughs> देखो माँ जी, यही अग्नि परीक्षा चाहती थी ना आप। लो अब मैं जलने वाली हूँ। माँ बाबा मेरी राख को कलश मेरे छोटे भाई बहन के हाथ में देकर एक बात जरूर कहना कि सरहद पर शहीद होने वाले सिपाहियों की तरह तुम्हारी बहन भी तुम्हारे सपनों को पूरा करने की जिद में शहीद होकर ही घर लौटी है, शहीद होकर ही घर लौटी है। चुप हो जा कसक, ये सब क्या बोले जा रही है? मैं तुझे कुछ नहीं होने दूंगी। बोलने दो माँ, ना जाने कितने महीनों बरसों बाद ये लब आज खुले हैं। माँ बाबा मेरी राख को गंगा के किसी भी घाट पर बहाना नहीं, उसे रख देना घर के किसी कोने में, ताकि वहां से मेरे वजूद की आड़ में ही मेरे भाई बहन को अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा होता हुआ देख लो। बस अब अलविदा कहता ना माँ, आज बढ़ती जा रही है, अब राख होने का समय आ गया है। और पलक झपकते ही कसक की कुर्सी धू धू करके जलने लगती है। अरे पागल लड़की, ये क्या कर रही है? माँ जी ये तो पागल हो गई है लगता है। हाँ हाँ मैं हो गई हूँ पागल। मेरे पेट में बच्चा है या नहीं साबित करते करते मैं अपने बच्चे जैसा मन तो मैं मार ही चुकी हूँ। पर माँ जी एक चीज करना, मेरी राख जो होगी ना उसे बांध कर मेरे माँ पापा को जरूर दे देना। अरे सब खड़े क्या है, कोई ये सब सुनने के बजाय पानी लाओ और मेरी बच्ची को बचा। तभी कसक अपने आसपास भी आग लगाकर एक आग का घेरा बना देती है। खबरदार जो अब कोई आगे आया तो मुझे राख बनने के बाद ही इज्जत मिलेगी। तो माँ जी जो राख फर्श पर बच जाए उसे आप ही कलश में रखकर आने वाली पुश्तों के साथ दांत मंजवाना और कहना कि एक नाजुक कली जब फूल बनकर खिली थी तो आपने उसे अपनी आंख से जला दिया था, ये उसी जली हुई कली की राख है।
अरे कोई पानी लाओ। डैड लगता है टंकी खाली हो गई है, पानी नहीं आ रहा है।
अरे बंद करो नौटंकी, मैं सब समझ गई हूँ कि मुझे बचाना कौन चाहता है और कौन नहीं, इसलिए असली अग्नि परीक्षा आज मैं दे रही हूँ। और कान्हा अगर तू देख रहा है तो मुझे अपने पास बुला ले। लेकिन इस बार भक्तों का रखवाला कान्हा जो ऊपर बैठकर सब तमाशा देख रहा था, उसने कसक की ये पुकार नहीं सुनी और आंखों में करुणा के आंसू लिए इस जालिम दुनिया से मुंह फेर लिया। मगर क्या कसक अपने अरमानों की तरह खुद भी इस आग में झुलस जाएगी या अभी संघर्ष की जिंदगी थोड़ी और बाकी है? आप सबकी एक ही शिकायत थी कि आखिर ये कसक इतनी परीक्षा क्यों दे रही है।
पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी इतनी प्रताड़ना क्यों सह रही है? तो आइए मेरी कहानी से पहले आपको एक और कहानी सुनाती हूँ। नहीं नहीं, दिखाती भी है। ये कहानी है मेरी करीबी दोस्त सुधा की। सुधा कोई आम लड़की नहीं थी, एकदम कॉन्फिडेंट, बोल्ड, कभी ना झुकने वाली, किसी से ना दबने वाली इंडिपेंडेंट लड़की थी। सुधा की शादी हुई वीरेन से, जो आर्मी के ऊंचे पद पर यानी अफसर था। जब मेरी मुलाकात सुधा से हुई तो वो कलकत्ता से किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बन गई थी। मैं मेरी दोस्त की तरक्की देख बहुत खुश थी। पति पत्नी दोनों करियर में सेट हैं, बच्चा अभी करना नहीं तो फुल आजादी मिल रही थी। कितनी हसीन जिंदगी थी ना उस सुधा की। हर लड़की ऐसी ही आराम पसंद जिंदगी तो चाहती है। इस रोमांटिक जोड़े को देख सब जल उठते थे। और शायद मैं भी एक रोज मुझे एक कॉल आती है। कॉल पर सुधा जोर जोर से रो रही थी। उसके रोने की आवाज सुन मैं भी चैन हो उठी थी और सुधा के बताए पते पर फटाफट पहुंच गई। मैंने पते पर जाकर जो देखा उससे तो मेरे होश ही उड़ गए थे। आइए आप सब भी आकर खुद देखिए आखिर सुधा क्यों रो रही थी। दरवाजे पर खड़ी कसक घंटी बजाती है और अंदर से दरवाजा खुलता है तो सामने बैसाखी थामे टूटी टांगों के साथ सुधा खड़ी थी, जिसके चेहरे पर अनगिनत चोटें थी। पूरा शरीर चोट से जूझ रहा था। सुधा अपने दोस्त को देखते ही इमोशनल हो उठी और गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। सुधा, ये सब क्या हुआ? वो वीरेन ने वीरेन ने ये सब किया है। क्या वीरेन ने? पर तुम और वो तो बहुत प्यार से रहते थे, ऊपर से इतने पढ़े लिखे भी तो हो। पढ़ा लिखा? <laughs> इसी दलील ने तो आज तक कभी मेरी आवाज को उठने नहीं दिया। वीरेन कोई आज मुझ पर हाथ नहीं उठा रहा था, उसने पहले भी मुझे चोटी दी है। माँ से कहा तो बोली, अच्छी पत्नी को खून का घूंट पीकर सब सहना ही पड़ता है, तो मैं सहती गई। सुधा, पर तुझे जरूरत क्या है सब सहने की? तेरे पास नौकरी है, पैसे हैं, तू उस जल्लाद सर रही क्यों रही है? हाँ कसक, हाँ, ये सब जानती हूँ। और तुझे क्या लगता है नारी शक्ति वाली आवाज मैंने नहीं उठाई होगी? यहाँ तक कि पुलिस तक जाने का ख्याल को भी मजबूत कर लिया था, मगर ऐसा करने के ख्याल से ही माँ ने मरने की धमकी दे दी और पिता ने कमजोर दिल होने की दुहाई दे दी। तलाकशुदा बेटी के माँ बाप बनना मंजूर नहीं था उन्हें। और मरी हुई बेटी के माँ बाप बनना मंजूर है, है ना? अरे यार, क्या लड़कियां इतना पढ़ने के बाद भी सुरक्षित नहीं है? सुरक्षित है ना कसक, स्त्री सुरक्षित है सरकारी स्कीमों में, नारी सुरक्षा के पोस्टरों में, इतिहास के पन्नों में अलग जगाने वाली नारी सुरक्षित है, बड़ी बड़ी ज्ञान और जोशीली बातों में सुरक्षित है, किस्से कहानियों में सुरक्षित है। और असल में, असल में ऐसी है, है ना? मैं हमेशा सोचती थी कि मेरी जिंदगी सुधा जैसी हो जाए। काश भगवान मुझे ऐसा जीवन तोहफे में दे दे। भौतिक शिक्षा लेने भर से एक औरत की लाचारी कम नहीं होती बहन। आपकी किस्मत में जो पीड़ा है वो मिलना तय है। शायद पीड़ा छटने के बाद नारी का पुनर्जन्म हो जाए, लेकिन उस जन्म तक जाने तक उसे बार बार मौत से तो गुजरना ही होगा।
कसक के जहन में सुधा की बात छप गई थी। वह जानती थी कि ईश्वर ने सबके हिस्से का जीवन पहले ही तय कर दिया है, बस उसे जीने का ढंग आपके हाथों में है। कसक के पास भी कोई तो वजह थी जो वो इस जीवन को चुनने को राजी हो गई थी। तो शायद बेचैन से कुछ लोगों को अपने सवालों का जवाब मिल ही गया होगा। अगर नहीं तो अब भी हमारा कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। आइए और अपने राइटर से सीधे बात कीजिए। कसक के आसपास आग और वहां खड़े लोगों में सुन्नपन दोनों एक साथ ही बढ़ रहा था। अंबुज का प्यार उसके सामने जल रहा था। वह आप देखता है न ताव, फटाफट अपने कपड़े भिगोने लगता है और आंच में जैसे ही कूदने के लिए छलांग लगाने वाला होता है कि तभी माधुरी उस आग के घेरे में कंबल लेकर कूद जाती है और कसक को बचा लेती है। तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने पर है ना? ये आत्महत्या करने की कौन सी सनक है तुम्हारे अंदर? कब से देख रही हूँ, ये परीक्षा वो परीक्षा, अरे दे दी ना परीक्षा, हार मान लो, कह दो दादी को कि हाँ दादी तुम जीती मैं हारी, बस इसमें छोटी हो जाओगी क्या? पर अगर हार मान ली तो कम से कम जिंदा तो बचोगी। अरे हालत तो देखो एक बार तुम्हारी, पूरा शरीर गल रहा है, कहीं जल रहा है, कमजोरी से एकदम मर चुके हो, आखिर साबित क्या करना चाहती हो? यही कि नफरत के अंधेरे भरे शहर में विनम्रता के कदम पड़ने से प्यार की एक मोमबत्ती तो जल ही जाती है। और देखो यहाँ खड़े इतने लोगों में से केवल तुम्हें फर्क पड़ा, क्यों? तुम तो मुझे मरता ही देखना चाहती थी ना, तो फिर क्यों बचाया? कसक माधुरी से जवाब जानना चाहती थी कि तभी माधुरी उसे जोर से धक्का मारती है और अंबुज उसे बाहों में थाम लेता है। हाँ बचाया, क्योंकि मैं अपने बाप के घर में ये सब होते नहीं देख सकती। भगवान के लिए अब तुम ये तमाशा खत्म कर दो। दादी ये छोटी माँ सब परीक्षाएं जीत गई हैं, अब तुम भी इनका पीछा छोड़ दो। माधुरी मालती के आगे हाथ जोड़ लेती है।
दादी, इसका तो दिमाग फिर गया है, तुम निकालो इसे बाहर। ये घर सिर्फ हमारा है, किसी नीच औरत का नहीं। देखो तो अपने यार की बाहों में कितनी आराम से खड़ी है। अगर ये इसका यार नहीं है तो पूछो कौन है ये और यहाँ क्या कर रहा है?
मालती अंबुज से पूछती है तो अंबुज सक पका जाता है।
मुझे आने से पहले ही सोचना चाहिए था कि मैं कसक की जिंदगी में उथल पुथल ला दूंगा। मैंने बुलाया था इसे, ये लड़का मेरे लिए काम करता है।
कसक ये सुनकर चौंक कर अंबुज की ओर देखती है। तभी अंबुज जेब से एक छोटी शीशी निकालकर विनायक को देता है।
ये रहा वो फॉर्मूला जिस पर मैं बरसों से काम कर रहा हूँ और पिछले तीन महीने से आपकी कंपनी के लिए भी।
फॉर्मूला? कैसा फॉर्मूला?
तुमको याद है कसक, एक बार तुम मेरे साथ बैठी थी, तब तुमने कहा था कि पीरियड्स में तुम्हारे शरीर से खून नदी की तरह बहता है और कभी टाइम पर भी नहीं आता। इसके अलावा भी तुमको कुछ दिक्कतें थी। मैं तब से उसी पर काम कर रहा था। इस दवाई के यूज से तुम और तुम्हारी जैसी न जाने कितनी ही लड़कियां ठीक हो सकेंगी जिनके पीरियड्स समय पर नहीं आते।
हाय हाय, तो जेठानी जी को जे दिक्कत थी, इनके पीरियड्स टाइम पर ना होते थे। जे लो, खोदा पहाड़ और उसमें भी निकली सूखी नदी। हाँ, समधन जी, अब तो आपको तसल्ली हो गई ना कि मेरी बेटी माँ नहीं है, बस उसे महीना चढ़ने में थोड़ा समय ऊपर नीचे हो जाता है। हाँ हाँ मैं समझ गई, ये पेट से नहीं है, ये तो बांझ है बांझ, और बांझ लड़की की इस घर में कोई जगह नहीं है, तुझे तो निकलना ही होगा लड़की। मालती का फिर से रिपीट टेलीकास्ट शुरू हो रहा था। ये देख माधुरी और विनायक एक साथ बोल पड़ते हैं, ओहो दादी अब फिर से नहीं, सांस ले लेने दो इस बेचारी को।
बस कर माँ, थकती नहीं हो क्या तुम?
मालती और संतोष चिढ़कर वहां से चले जाते हैं। आखिर इतने संघर्षों के बाद जाकर कसक को अपना खोया सम्मान फिर से मिल गया था। माधुरी, क्या मैं तुमको गले लगा सकती हूँ? ना, चिंता मत करो, माँ की तरह नहीं बल्कि एक दोस्त की तरह लगाऊंगी। माधुरी कसक को मना नहीं कर पाती और कसक माधुरी को सीने से लगाते हुए उसका सिर सहलाती है तो माधुरी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो दौड़कर अंदर चली जाती है। इन सब तमाशे के बीच कसक को अंबुज को जी भर के देखने का समय भी नहीं मिला था। बिटिया, हो गई तेरी ये जिद भी पूरी, अब चल यहाँ से, ये घर तेरे लिए नहीं बना है।
शाबाश माँ जी, ले जाओ कसक को इस नरक से दूर। फिर दूर कहीं हम दोनों अपनी एक दुनिया बसाएंगे, इन जल्लादों से परे। वहां मैं कसक को कभी भी अंगारों पर नहीं बल्कि नाजुक मखमल पर चलाऊंगा। बस कसक एक बार यहां से बाहर कदम रख दो।
तुलसी कसक का हाथ थामकर उसे ले जाने लगती है, पर कसक अपने कदमों को जमा लेती है। नहीं माँ, अपना ससुराल छोड़कर कैसे चली जाऊं, ये मेरा परिवार है। तुलसी और कुमार कसक का जवाब सुनकर सुन हो गए थे। पर बेटी, यहाँ आखिर बचा ही क्या है? मेरे पति और मेरे दो बच्चे, क्या इतना होना काफी नहीं माँ? विनायक कसक का जवाब सुनकर एकदम भौचक्का रह गया था। तुलसी और कुमार उदास सा मुंह लेकर वहां से जाने लगते हैं।
आज ये बाप जा तो रहा है बेटा, लेकिन जाते हुए छोटी बिटिया के लिए पैड का पैकेट लेकर ही जाएगा।
कुमार तुलसी चले गए थे, तभी अंबुज भी जाने लगता है।
एक मिनट अंबुज, रुक जाओ, मैं सच जानना चाहता हूँ, आखिर क्या रिश्ता है तुम दोनों का?
अंबुज के होठ सच बताने को कांप रहे थे, पर पहले ही कसक बोलती है, दोस्ती, सिर्फ दोस्ती। हम दोनों करीबी दोस्त रहे थे, जो अब बदलते वक्त के साथ दूर हो गए हैं। कसक विनायक के बगल में जाकर खड़ी हो जाती है और अंबुज आंखों में टूटे ख्वाब लेकर एक बार फिर से खाली हाथ बाहर चला जाता है। आखिर कसक के पास क्या वजह थी कि वो अपना प्यार दूसरी बार ठुकरा रही थी? कुछ महीनों पहले तेज तूफान के बीच कसक के घर के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होती है। कसक दरवाजा खोलती है तो दरवाजे पर उसके बाबा एक घायल आदमी के साथ थे, जिसे खड़ा होना भी मुश्किल हुआ जा रहा था, जो कि विनायक ही था।
इन साहब की कार का एक्सीडेंट हो गया था, इतने तूफान में कोई मदद के लिए नहीं रुक रहा था, तो मैं इनको यहाँ ले आया।
तुलसी और कसक मिलकर विनायक की मलहम पट्टी करते हैं और अगले दिन तक विनायक की तबीयत में सुधार हो जाता है। वह दो चार दिन उसी घर में था। विनायक अक्सर कसक को पर्स टांगे हाथ में फाइल लिए बाहर जाते देखता और देर रात को लौटते देखता था। एक दिन उत्सुकतावश उसने पूछ ही लिया,
Hey young girl, why you always seem troubled?
Because there is no value of as such real talent, sir. I have number of trophies in the shelf, but people don't consider this to offer me my job. They all are just asking to do compromise. <laughs> गरीब आदमी का सब फायदा ही उठाते हैं सर। इज्जत दो, नौकरी लो का फंडा है सब यहाँ। <laughs>
कॉम्प्रोमाइज, छी, कैसी दुनिया है जहां इज्जत लेने के बदले में काम बेच रहे हैं। Don't worry, you are still young, you will find good job surely.
इन दिलासों से पेट नहीं पलता ना सर। मेरे छोटे भाई बहन हैं, जिन सपनों का कत्ल मैं खुद कर चुकी हूँ वो मैं मेरे भाई बहनों को नहीं करने दूंगी, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। विनायक को कसक का परिवार को बांधे रखने का ये गुण बहुत अच्छा लगता है।
क्या तुम मेरी कंपनी में काम करोगी?
कसक को विनायक का यूं अचानक ऑफर देना थोड़ा अजीब लगता है। मुझे इनकी बातों में एक अलग सी लालच की भूख क्यों आ रही है? नहीं, मैं आपके लिए काम नहीं करूंगी। कहानी से जुड़े आपके सवाल आते रहते हैं, मगर पिछले भाग में हमने आपसे एक सवाल पूछा था कि आखिर कसक ने क्यों करी विनायक से शादी। इसका जवाब हमने आपके ऊपर ही छोड़ा था। आप सोचकर बताइए और तब तक हम कहानी में आगे बढ़ जाते हैं। माधुरी पूरे दिन का तमाशा आंखों में बसाए अपने कमरे में आती है और कांपते हाथों से अपनी जेब से फोन निकालकर एक कॉल लगाती है। ज, जतिन, वो यहाँ आया था।
अरे कौन? और तू इतनी घबरा क्यों रही है?
अरे वही अ, अ, अंबुज। अंबुज का नाम सुनते ही दूसरी ओर खामोशी छा जाती है।
क्या? पर वो तेरा घर कैसे जानता था? और क्या उसने अपना मुंह खोला? क्या वो अंबुज तुझे पहचान गया?
ओ यार, जस्ट शट अप। इतने सवाल करके तो मुझे इरिटेट कर रहा है जतिन, मुझे तुझसे बात ही नहीं करनी है। और माधुरी भड़क कर फोन रख देती है। ये सब इतना आगे कैसे बढ़ गया? मैंने तो दादी को मजाक मजाक में अंबुज की फोटो दिखाई थी ताकि मैं कसक को फंसा सकूं, पर ये तो सच में ही मेरे घर आ गया। अगर इसने सबके सामने मुंह खोल दिया तो मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी। मेरे सपनों का क्या? नहीं नहीं, मुश्किल से इस रूढ़िवादी सोच को लांघ कर मुझे आजादी नसीब हुई है। अगर डैड को सच पता चल गया और अगर उस छोटी माँ ने ही डैड को बता दिया तो? नहीं नहीं, मुझे अंबुज का चैप्टर क्लोज करना ही होगा। और माधुरी बड़बड़ाती हुई सो जाती है। एक छत के नीचे चेहरों पर चेहरों तले कुछ ऐसे राज थे जो सबको अंदर से काट रहे थे। घर बावजूद इसके सब मुस्कुरा ही रहे थे। संतोष, तू किसी काम की नहीं है। इतने दिन इतनी अग्नि परीक्षा में बर्बाद कर दिए। कोई ढंग की चाल है तेरे पास या नहीं? पर मम्मी जी, ये प्लान तो सारा आपका ही था। आप मुझे ईद की बकरी बनाकर क्यों काट रही हैं? मालती ये सुन संतोष को लात मारती है और लतखोर संतोष लात खाने पर भी ही ही करके मालती की टांगें दबाने लगती है। कहते हैं ना, अड़ियल घोड़ा किसी का सगा नहीं होता। मालिक को भी पटकनी दे दे और नौकर को भी। तो मालती परिवार की वही अड़ियल घोड़ी थी जिसे अपनी चलाने धौंस के लिए कोई ना कोई लंगड़ी घोड़ी हमेशा चाहिए ही होती थी, और संतोष उसके लिए वही घोड़ी थी जिसको सास की चाटुकारी करने के बदले घर पर राज करने का लालच था।
मम्मी जी, मुझे एक और प्लान सूझा है। अभी हमने इतनी मशक्कत की, भूखा रख लिया, पानी में डुबो दिया, आग में भी जला दिया, पर ई ससुरी का बाल भी बाका ना हुआ, तो क्यों ना जेठ जी के ही मन में आग लगा दी जाए। मालती को संतोष की बात जम गई। विनायक के लिए कसक नहीं, उसकी औलाद प्यारी है, और अगर औलाद को कुछ हो जाए तो विनायक तो पागल ही उठेगा। और मम्मी जी, वो कुछ अगर कसक के हाथ से हो जाए तब तो नील बटे सन्नाटा, उसके कान पर मम्मी जी का चाटा। <laughs> जे बात, तू ही मेरी लाडली बहू है। <laughs> मम्मी जी आप भी ना, जी तो आपका बड़प्पन है, वरना हम तो कोने में पड़े रहने वाले, दाल भात खाने वाले भौरिया ही तो थे। लाइए ना आपके पाँव दबा देते हैं, आप छत पर गई थी ना, दुख रहे होंगे। और संतोष मालती के पांव दबाकर मन ही मन खुश होकर खुद को विनायक की सुहाग की सेज पर इमेजिन करने लगती है। सुहाग की सेज पर दुल्हन बनकर बैठी संतोष घूंघट के शर्मा रही थी। तभी दरवाजे की कुंडी खुलती है और ठक ठक की आवाज के साथ कोई संतोष के नजदीक आ रहा था। संतोष की सांसें भर रही थी। वह सहम कर गुनगुनाने लगती है। <laughs> बाहों के दरमिया दो प्यार मिल रहे हैं। जी जी, छी छी, अब तो स्वामी बोलूंगी। तभी संतोष का घूंघट उठता है जो कि कसक ने खोला था। तू तू यहाँ क्या कर रही है संतोष? जे, जे जेठानी जी, वो मैं, ये सेज तो मेरी थी ना, ये आप मेरे सपनों में कैसे आ गई? ये सेज तेरी नहीं मेरी है, मेरी। और सपने में तो क्या मैं हर जगह रहूंगी, क्योंकि ये मेरा पति है और ये घर भी। तू निकल यहाँ से, आउट, गेट आउट। और कसक संतोष का हाथ पकड़कर उसे घसीटती हुई बाहर निकालती है। अरे जेठानी जी, हमको आज रात रुक जाने दो इधर, हम उनको बहुत प्रेम करते हैं जेठानी जी, हमको यूं ना निकालो। उधर संतोष ख्वाब से बाहर आकर असलियत में चीख चीख कर ये सब बड़बड़ा रही थी। तभी मालती चौंक कर संतोष को एक और लात मारती है और वह जमीन पर गिर जाती है। हट, क्या बड़बड़ा रही है, किसको प्यार करती है? और जेठानी जी जेठानी जी क्यों चिल्ला रही थी? चैन से सोना भी नसीब नहीं होता इस घर में। हाँ, ऐसी चुड़ैल बहुएं आई हैं भगवान मेरे द्वारे पे। संतोष चुपचाप चुहिया की तरह अपने बिल, अरे यानी अपने कमरे में दुबक जाती है। जितना अंदर घर में तूफान मचा था उतना ही विक्रांत के सीने के भीतर भी ज्वाला बनकर फट रहा था। वह अपने कमरे में क्रोध में डूबा इधर उधर चक्कर लगा रहा था।
क्यों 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 हर बार डैड मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं? इस लड़के को अपनी कंपनी का प्रोजेक्ट दिया और मुझे काम पर रखने के लिए कहते हैं जाओ इंटरव्यू की तैयारी करो। अपनी औलाद को इंटरव्यू देने को बोलते हैं। माँ, आज अगर तू होती तो मेरे बाप से सिफारिश लगा देती। मेरे पास तो सिफारिश करने को भी कोई नहीं है। <laughs>
वह जमीन पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगता है। विक्रांत की आंखों में जो गुस्सा था उससे अधिक उसके सीने में दर्द भी था कि आखिर उसका बाप उसको इतना नकारा क्यों समझता है। हम सब हमेशा लड़कियों और बेटियों का दर्द तो बयां कर देते हैं, मगर उन बेटों का क्या जो जिंदगी की उस रेस में बिना भाग लिए ही दौड़ लगाने लग जाते हैं जहां उन्हें किसी और को नहीं, सबसे पहले अपने पिता को अपनी काबिलियत साबित करनी होती है। लड़का अगर पार्टी कर ले तो जिम्मेदारी पर सवाल उठ जाता है। लड़का अगर बाप के धंधे को आगे ना चलाए तो नालायक कहलाने लग जाता है। अपना पैशन फॉलो करे तो सब बोले इसमें क्या रखा है, लगता है कंजूस बाप ने अच्छी पढ़ाई कराई नहीं है। लड़का बड़ी गाड़ी चलाए तो बिगड़ा हुआ, लड़का छोटी गाड़ी चलाए तो पिछड़ा हुआ। हम हर चीज में वही पिसता है ना। आज समय रहते विक्रांत से कोई बात करके पूछता कि बता तेरे भीतर क्या चल रहा है, तो वो झट से बोल पड़ता, बाप के सपनों की चिता। हाँ, उसमें वो सपने जल रहे थे जो हमेशा बाप और बेटे के बीच कहीं अधूरे से रह जाते हैं। वो लड़के भी क्या खूब ही जीते हैं जो पूरी उम्र अपनी काबिलियत साबित करने के चक्कर में बस इस रेस में दौड़ते रहते हैं, मगर जानी रेस के उस पार तक बहुत कम ही जा पाते हैं और बाकी पहले ही ढेर हो जाते हैं। और जो उस पार चले जाते हैं उनके पिता अपने बेटे से कहते हैं, शाबाश बेटा, I am proud of you. खैर, यही है सोसाइटी का प्रेशर। लड़कियां आजाद होने के लिए लड़ती हैं और आजाद लड़के अपने बाप को प्राउड फील कराने के लिए लड़ते रहते हैं। मगर कहीं और भी तूफान तो चल ही रहा था। कसक करवट किए विनायक के बगल में सो रही थी कि तभी उसकी आंख तूफान की वजह से खुली और खिड़की की आवाज से खुलती है और वह अलसाई हुई सी खिड़की के पास जाती है तो भयंकर बारिश हो रही थी। तभी उसकी नजर नीचे बारिश में खड़े अंबुज की ओर पड़ती है। न जाने वो वहां कब से खड़ा था। वह परेशान होकर उसे वहां से जाने का इशारा करती है।
नहीं जाऊंगा कसक मैं, तुम्हें साथ लिए तो कभी नहीं जाऊंगा। बहुत हुई तुम्हारी मनमानी, या तो अभी आओ वरना वरना।
और पास पड़े लोहे की रॉड उठाकर खुद पर हमला करने का इशारा करता है। श, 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 रुक जाओ अंबुज। और वो कपड़े ठीक कर दौड़ती लंगड़ाती सी दरवाजे के बाहर जाती है। उसके ठीक सामने अंबुज खड़ा था और वह बाहें फैला रहा था। कसक दौड़कर उसके सीने से लग गई। अंबुज उसे थाम लेता है। तभी उन दोनों पर एक सफेद फ्लैश आकर गिरता है और दोनों हट जाते हैं।
वो शायद बिजली चमकी होगी, वो प्रकृति भी हम दोनों को यूं मिलता देख जश्न मना रही होगी ना।
तुम पागल हो गए हो क्या अंबुज? तुमको पता था ना अंबुज, मेरी इसी घर में शादी हुई है, तो फिर तुम क्यों आए यहाँ? सब ठीक से तो चल रहा था, फिर क्यों आए?
हाँ, जानता था कि ये घर तुम्हारा है और मैं बस एक झलक पाने के इरादे से आया था यहाँ।
मिल गई ना झलक, तो भगवान के वास्ते अब तो चले जाओ, शायद फिर सब ठीक हो जाए।
मैं चाहता था कि एक दिन मेरा इतना नाम हो जो खुद ब खुद तुम्हारे कानों तक आए, इसीलिए मैंने ऐसा फॉर्मूला बनाया है कि दुनिया मुझे याद करेगी और जिस अमीर आदमी से तुमने शादी की है वही आदमी इसे मुझसे खरीदेगा। क्या तुमको मुझ पर जरा सा भी गर्व नहीं होता कसक? देखो मेरी ओर, क्या अब मैं नहीं खड़ा हूं अपने पांव पर?
बस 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 अंबुज, क्या होगा इन बातों से? तुम मेरा कल हो, और ये मेरा आज, मेरे आज पर मुझे छोड़ दो अंबुज। अगर आने वाले कल में कभी मिलना लिखा हुआ तो बगल से जब गुजरोगे तो पहचान कर मुस्कुरा दूंगी।
<laughs> उन अनजान चेहरों में कहीं मुझे भी अनजान ना बना देना कसक। और ठीक, कैसा ठीक? कसक इसे ठीक कहती हो तुम? आखिर क्यों इतनी मजबूर हो तुम, जो इतनी जिल्लत के बाद भी तुम इसे अपना घर परिवार कह रही हो? या कहूं तो क्यों तुम इतनी अच्छी हो कि मैं तुमसे प्यार करना बंद ही नहीं कर पा रहा हूं। तुम्हारी दी गई सब किताबों के मैंने क्लाइमैक्स बदल दिए हैं। जाना चाहती हो उन सब में आखिर में क्या होता है?
पर कसक अंबुज की ऐसी इमोशनल बातों से वास्ता रखना ही नहीं चाहती थी। वह मुंह फेर कर जाने लगती है कि तभी अंबुज उसका हाथ थाम लेता है और एक फ्लैश लाइट फिर से वहां पड़ती है। कसक छटपटाकर हाथ छुड़ा लेती है, पर अंबुज उसके करीब जाकर उसके चेहरे पर अपना चेहरा सटाता है। उसका भीगा पूरा बदन, ऊपर से गिरती बारिश की बूंदें उन दो प्रेमियों की नजदीक आने के लिए काफी थे।
मेरा क्लाइमैक्स तो तुमको सुनना ही पड़ेगा, वो भी यहाँ नहीं, ठीक उसी जगह जहाँ से ये कहानी शुरू हुई थी। कल मैं दो टिकट्स भिजवाऊंगा और तुम्हारा वेट करूंगा, पर ध्यान रहे ट्रेन छूटने ना पाए। जाओ अब, तुम्हारा ये ठीक तुम्हारा इंतजार कर रहा है, मगर कल मेरे पास आने की ये हसीन गलती करना मत भूलना।
और अंबुज कसक का सिर चूमकर उसकी भीगी आंखों से विदा करता है। तभी फिर से बिजली चमक कर उन पर पड़ती है और कसक अंदर चली जाती है। कसक की हाफती सांसें अंबुज की छुअन जहां उसे परेशान करनी चाहिए थी, वहीं उसे खुशी दे रही थी, जैसे बंजर जमीन पर फिर से हरी कोपलें फूट पड़ी हों। क्या जिंदगी मुझे फिर से जीने का एक और मौका दे रही है? ख्यालों में खोई पगली कसक गीली ही बिस्तर में सो जाती है। असल में कसक और अंबुज के मिलन पर बिजली का प्रकोप नहीं, बल्कि किसी शातिर इंसान का प्रकोप था, जो छिपकर दोनों की ऐसी तस्वीरें निकाल रहा था। <laughs> वाह अंग्रेजों, क्या कमाल का फोन बनाए हो तुम। इस एप्पल वाले तो चांद के दाग भी खेच सकती हैं, तो ये दोनों तोता मैना की चीज है। चलो ये मसाला तो मेरे हाथ लगा, अब आएगी बढ़िया नींद। अगले दिन कसक के उठने से पहले ही विनायक उसके पास खड़े होकर कसक को आराम से सोता देख मुस्कुरा रही थी। पूरा बिस्तर गीला देख उसे अजीब लगता है, पर वो कुछ नहीं कहता। कुछ देर बाद माधुरी के पास जतन का फोन आता है। बोल, अब अच्छा ही बोलना, दिमाग मत खराब करना।
माधुरी, वो तेरे घर एक कुरियर आ रहा है और उसमें वो रिपोर्ट है।
माधुरी आगे सुनती है कि तभी उसके होश उड़ जाते हैं और वो फोन गिराकर बाहर की ओर भागती है। उधर खड़ी कसक भी दरवाजे पर खटखट सुन उसी ओर दौड़ती है। तभी डाकिया डाक लाकर गेट पर आता है और दोनों लड़कियां झट से उसे घबराकर लपक लेती हैं। कसक कोरियर से आए लिफाफे की ओर अपना हाथ बढ़ा रही थी कि अचानक माधुरी ने उसे जोर से झपट लिया। ये देख कसक घबरा गई थी। अंबुज ने इसमें हम दोनों की सपने की ओर जाने वाली ट्रेन का टिकट भेजा होगा और माधुरी ने अगर वो देख लिया तो अलग ही हंगामा मच जाएगा। माधुरी व्याकुल होकर लिफाफा जरा सा फाड़कर अंदर झांकती है और उसमें ट्रेन की टिकट देखकर उसके कलेजे को ठंडक पड़ती है।
इसमें तो ट्रेन की टिकट निकली है। और माधुरी कसक को बिना ताने मारे ही पलटकर कमरे की ओर चली जाती है। कसक को अजीब लगा था कि टिकट्स देखने के बाद भी उसने कसक के एक भी उल्टा सवाल क्यों नहीं पूछा था। खैर, वो टिकट का लिफाफा उठाती है और अपने कमरे में जाकर अंबुज का ख्यालों में खोते हुए अपना बैग पैक करती है। शायद आज ज़िंदगी मुझे फिर से जीने का मौका दे रही है। ये टिकट मेरी नई ज़िंदगी के नाम है। इस बार कसक ने ठान लिया था और वो सारे रिश्ते नाते पीछे छोड़कर अंबुज के साथ आज वो ट्रेन पकड़ना चाहती थी और कसक अपना बैग लेकर कुछ ही देर बाद प्लेटफॉर्म पर पहुँच जाती है। मगर वहाँ ना ही अंबुज था और ना ही कोई ट्रेन। जोरों से धड़क रहे दिल को थामकर कसक बार बार अंबुज को ही ढूंढ रही थी। नहीं नहीं, ज़िंदगी मुझे ये मौका मुश्किल से दे रही है। मैं इसे किसी को भी छीनने नहीं दूँगी। नॉट इवन यू अंबुज, तुमको तो आना ही पड़ेगा। और तभी सामने से आ रही ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आकर रुकती है और अंबुज उसमें से दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे कि शाहरुख खान की तरह हाथ निकालता है और ज़ोर से चिल्लाता है।
क क क क क क कसक।
कसक मुस्कुराती हुई अंबुज की ओर दौड़ती है, मगर इससे पहले कि ट्रेन का इंजन चल पड़ता और अंबुज के हाथ से कसक का हाथ फिसल जाता है। अंबुज! और उधर ट्रेन छूटती है और इधर कसक अपने दिमाग के कुकर में बन रहे ख्याली पुलाव की सीटी से होश में आती है। उसके हाथ में अभी भी बैग था और वो कमरे की दहलीज पर ही खड़ी थी। हाथ में थामी टिकट को अलट पलट कर देखे जा रही थी। विनायक जी ने ये घर मेरे हाथों में सौंपा था। भले ही यहाँ के लोगों में उन्हीं हाथों में जिल्लत के छाले दे दिए हों, मगर ये अंबुज के पास जाना कहीं दगाबाजी तो नहीं। एक अच्छे घर की लड़की ऐसा कभी नहीं करती। जो कलंक हम दोनों के इश्क पर लगा है, मुझे उसे काजल बनाकर अपनी यादों में श्रृंगार में शामिल करना है। कालिक बनाकर मुँह काला नहीं करना। और कसक ने अपने कदम उलटकर अंदर ले लेती है और बैग ज़मीन पर रखकर नम आँखों से अंबुज का नाम लेकर उसे सॉरी कहती है। उधर अंबुज भी प्लेटफॉर्म पर उसका वेट किए जा रहा था।
पहले मुझे बोली बस मुझे तुमसे मोहब्बत होने का इंतज़ार करना। फिर कहती है कि बस हम दोनों के एक ही ट्रेन में साथ सफ़र करने का इंतज़ार करना। फिर बोली आखिरी स्टेशन आने का इंतज़ार करना। और मैं बेवकूफ़ बस इंतज़ार ही करता रह गया। पर वो आखिरी स्टेशन जब आया तो चली गई किसी और के साथ। और मैं यहाँ तिल तिल मर रहा हूँ इस इंतज़ार में कि शायद आज वो आएगी। कसक क्यों नहीं आई तुम आज भी? ये इंतज़ार अब मुझे मार डालेगा। मेरी उम्मीद क्यों तोड़ रही हो तुम कसक? क्या तुम्हें मुझ पर जरा भी तरस नहीं आता? <laughs>
मैं बरखा तेरी, तू मेरा बादल पिया। जो तेरे ना हुए तो किसी के ना रहेंगे। दीवानी मैं तेरी, तू मेरा पागल पिया। कलंक नहीं, इश्क है काजल पिया। कलंक नहीं, इश्क है काजल पिया।
कसक के आंसू के बीच एक और सिसकियां गूंज रही थी और उत्सुकतावश कसक उस आवाज की ओर जाती है तो वो माधुरी के कमरे से आ रही थी उसके रोने की आवाज। कसक छिपकर अंदर झांकती है तो माधुरी फोन पर बात कर रही थी। जो जतिन, मेरी बात तो सुनो, तुम ऐसा नहीं कर सकते। जतिन, ये क्या बकवास कर रहे हो यार तुम? वो काज घर नहीं आ सकते हैं। तुम मजाक में भी किसी को इसके सच के बारे में नहीं बताओगे।
और बदले में मुझे क्या मिलेगा?
मत करो जतिन ऐसे, मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ। ना ही मेरे पास इतने पैसे हैं और ना ही इसके बारे में मैं किसी से कह सकती हूँ। Please try to understand.
मैंने जो सच था तुमको बता दिया, अब आगे तुम्हारी मर्जी। तुमको तुम्हारी लाइफ चाहिए या फिर तुम्हारे बाप द्वारा दी जाने वाली punishment, choice is all yours.
Jatin, इसका मतलब तुम मुझे धमकी दे रहे हो, है ना? धमकी दे रहे हो ना? मैंने तुम पर विश्वास किया और तुमने मेरा यूं फायदा उठाया।
मैं मेरी शर्त तुमको बता चुका हूँ, बस आगे तुम्हारी मर्जी।
और माधुरी डर के मारे फोन काट देती है। कसक ने माधुरी को इतना घबराया आज से पहले कभी नहीं देखा था। उसके हाथ पांव कांप रहे थे। इतने पैसे मैं कहाँ से लाऊंगी? और वो अलमीरा से कुछ पैसे निकाल लेती है और बाहर जाने लगती है। ये माधुरी किस परेशानी में फंसी हुई है, अगर इससे पूछा तो बताएगी नहीं, इसलिए मुझे खुद ही पता करना होगा। लगता है कोई माधुरी को पक्का ब्लैकमेल कर रहा है और इसी वजह से बेचारी परेशान है, मगर मैं इसे कुछ नहीं होने दूंगी, मुझे इसका पीछा करना ही होगा। माधुरी एक खंडर में पहुंच जाती है, जिसका पीछा करते हुए कसक भी वहीं आ जाती है। माधुरी घबराई खड़ी थी कि उसके कंधे पर हाथ आता है और वह घबरा कर पलट जाती है। हाँ, मैं अकेली आ गई हूँ जतिन। माधुरी देखती है कि वह हाथ जतिन का नहीं कसक का था। दोनों एक दूसरे का आमना सामना कर चौंक रहे थे। तुम तुम मेरा पीछा कर रही थी स्टॉकर, तुम्हें आखिर यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। ये जतिन कौन है? कौन है जतिन? क्या उसने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है? क्या उसने गलत तरह से तुम्हें छुआ है माधुरी? या क्या वो तुम्हारा गलत काम में इस्तेमाल कर रहा है? और वो क्या रिपोर्ट थी? कौन से ऐसे जरूरी पेपर्स हैं जो किसी से शेयर नहीं हो सकते हैं? कागज? कौन से कागज छोटी माँ? वही कागज जो लेने के लिए आज तुम दरवाजे पर भाग कर आई थी, और वही कागज जिसकी वजह से तुम इतनी बौखलाई हुई हो कि तुमने एक बार भी मुझे कसक नहीं बोला। कहीं वो कागज कोई मेडिकल रिपोर्ट तो नहीं? तुम प्रेग्नेंट हो क्या? और इन सबके पीछे क्या जतिन है? बोलो माधुरी। जतिन का नाम सुनते ही माधुरी कसक के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगती है। छोटी माँ मुझे माफ कर दो, माफ कर दो प्लीज, ये मैंने जानबूझकर नहीं किया था। कसक कुछ समझती और माधुरी का आंसू पोंछती कि उससे पहले ही उसे ऐसा लगा जैसे उसकी कमर को कोई सहला रहा है और पीछे से हाथ डाल रहा है। माधुरी, क्या ये तुम्हारे हाथ है? प्लीज इन्हें यहाँ से हटा लो, मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज। छोटी माँ नहीं, मैंने तो आपको पीठ से थामा हुआ है, कमर तो मैंने छुई ही नहीं थी। ये सुनते ही कसक घबरा उठती है। माधुरी अभी भी रो रही थी, पर अचानक से वह जोर से हंसती है। <laughs> छोटी माँ, बोला था ना मैंने तो पहले ही, I am sorry, मुझे माफ करना कि तुम तो अच्छी माँ बनने की बेवकूफी में यहां तक आ गई, मगर मैं अच्छी बेटी नहीं हूँ। <laughs> माँ माधुरी। तभी इस बार एक मर्द का हाथ कसक की कमर कस के दबोच लेता है और अपना चेहरा उसके चेहरे के पास चिपका लेता है, जो कि माधुरी का वो बदमाश दोस्त ही था।
आजा मेरी बुलबुल, तुझे जी भरकर प्यार कर दूं।
और जतिन ने पीछे से कसक को जकड़कर बाहों में उठाकर घुमाने लगता है। कसक डरकर चीख रही थी, तभी उसकी नजर माधुरी पर पड़ती है जो कि सामने खड़े होकर हंस रही थी।
तुझे तो मैं खा जाऊंगा, मेरी मक्खन की टिकिया, यम यम।
जतिन, तुम्हारा काम हो गया ना? वो माफ करना छोटी माँ, कभी कभी अपना फायदा करने के लिए हमें गधी को भी परे बुलाना पड़ता है। आई I mean mean, एक लालची बेगैरत घटिया लड़की को भी मुझे छोटी माँ बुलाना पड़ा। फायदा? मुझसे किसी को क्या ही फायदा होगा? जतिन मेरा क्लासमेट है, मैं हमेशा विदेश में जाकर पढ़ना चाहती थी, मगर जैसा कि इस सो कॉल्ड पुरुष प्रधान घर में होता है, केवल घर के मर्द ही विदेश जा सकते हैं, क्योंकि औरतें तो बस रोटियां सेकने के लिए बड़ी होती है ना। ऐसे घर में रहते हुए डैड की वजह से अच्छी पढ़ाई तो पढ़ने को मिली, पर इस साल कॉलेज में मेरा दोस्ती जतिन से हुई और दोस्ती कब दो शरीर का मिलन बन गई मुझे पता ही नहीं चला, और मुझे जतिन अच्छा लगने लगा। मगर माधुरी ये बोलकर रोने लगती है। तो बस इतनी सी बात पर इतना ड्रामा क्यों माधुरी? ओह गॉड, मैं तुमको इतनी सफाई दे ही क्यों रही हूँ?
मैं बताता हूँ, एक अमीर बाप की अमीर बेटी का पिछड़ी सोच का परिवार अपनी बेटी का एक बॉयफ्रेंड होने वाली बात को कितना पचा पाएगा भला? बोलो मेरी बुलबुल। अब जब इसके बाप को पता चलेगा कि उसकी बेटी क्लास के बहाने मेरे साथ अलग ही बायोलॉजी पढ़ रही थी, तब तो माधुरी का धिकताना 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 पक्का है। <laughs>
और फिर एक दिन, ओहो जतिन, ये रोज रोज तुम मुझे यूं मन चाहे समय पर अपने पास बुलाकर तंग नहीं कर सकते हो। आखिर इसका कोई तो एंड होगा। तुम एक बार ही मांग लो तुम्हें जो चाहिए, मैं वो दूं और तुम पीछा छुड़ाऊं। गलती हो गई ब्रो जो तुम्हारे चक्कर में पड़ गई।
अच्छा, मेरे चक्कर में पड़ गई। भूल रही हो तुम, खुद क्या कहती थी, Jatin I want to fly high and high. ये इंडियन पेरेंट्स बच्चों को इतना दबा कर क्यों रखते हैं? मुझे तो वो सब करना है जो मुझे करने से मना किया गया है।
<laughs> वही तो गलती हुई मुझसे। कभी कभी आपके पेरेंट्स बहुत सही बातें कहते हैं कि बिटिया संभल कर रहना, ये बाहरी दुनिया बहुत खराब है, औरत का तो झाड़ झाड़ बैरी है। मगर नहीं माधुरी, मॉडर्न बनने की होड़ में माँ बाप की सीख को भी भूल गई ना। अब पछताती रहे जब कौवा चुग गया सारा दाना, ना ही मेरी कोई माँ ना कोई मामा काना, कट गए सारे पर, अब उड़ खूब, हाय हाय हाय।
खैर, इन सब का एक एंड है।
सच बताओ मुझे, आखिर तुमको चाहिए क्या?
तुम्हारी छोटी माँ।
ये सुनकर माधुरी एकदम चौंक जाती है। जतिन के मुंह से इतनी अनएक्सपेक्टेड बात सुनना अजीब था।
ऐसे क्या घूर रही हो? अरे भैया, कीमत मांगी है, कोई क्रिमिनल थोड़ी ही हूँ कि कह रहा हूँ कि उसे उठा लूंगा। अब तुम खुद मुझे उसे ला कर दो तो अलग बात है।
जतिन के शब्दों से हवस की बू आ रही थी। जतिन, सच बताना तुम्हारा इरादा क्या है?
मैं तुम्हारे डैड की शादी में आया था माधुरी, और वहाँ जब मैंने दुल्हन यानी कि कसक उर्फ तुम्हारी छोटी माँ को देखा तो बस अब बस दिन रात उसी के सपने लेता हूँ। अगर तुम उसे मेरे पास ले आओ कैसे भी करके एक बार बस, तो आई स्वेयर टू गॉड मैं कभी पलटकर तुम्हारी तरफ देखूंगा भी नहीं। बस एक बार उस छोटी माँ की कमर सहला दूं। <laughs>
माधुरी कुछ पल सोचती है, फिर मुस्कुराती है। खैर मुझे क्या पड़ी है, तुम उसके साथ क्या करने वाले हो, मेरे फायदे से मतलब है मुझे तो। और कसक मैं भले ही फ्लाई हाई करती होंगी, मगर कोई छिपकर मुझे सुन रहा है ये तो जान ही जाती हूँ। फोन पर हुआ सब कॉन्वर्सेशन नकली था और तुम्हें ट्रैप करने के लिए था, और तुम यहाँ तक आ गई। बस जतिन, अब मेरा पीछा छोड़ दो प्लीज। और हाँ, आई एम सॉरी छोटी माँ, अपने सपनों के पंख बचाने के लिए मुझे बस तुमको थोड़ा सा मैला ही करना पड़ेगा। उप्स। जतिन कसक को लगातार इधर उधर छुए जा रहा था। छटपटा रही कसक जतिन को जानती तक नहीं थी, पर इन सब के बाद माधुरी के चेहरे पर आए उस सुकून को देख कसक अपने सब हथियार डालकर खुद को जतिन के हवाले कर देती है। माधुरी हैरान थी। लो नोच लो, जहां जहां से नोचना चाहते हो, बस मुझे गंदा करने के बाद मेरी औलाद के आंचल को छूना भी मत। कसक ये क्या? माधुरी कसक का शांत चेहरा देख बौखला उठी थी। जतिन कसक की कमर अभी भी दबोचे हुए था। क्या कसक की इज्जत के सौदे के बदले माधुरी का अभिमान चूर हो जाएगा? क्या यह कीमत काफी है? जानने के लिए देखते रहिए छोटी माँ केवल love city पर। Thanks for watching.